Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए, जानेंगे जनवरी मंथ में आपकी लाइफ में क्या बिग इवेंट आ रहा है, ठीक है। कौन सा अनएक्सपेक्टेड इवेंट आप रिसीव कर सकते हैं, आपको देखने को मिल सकता है आने वाले मंथ में। तो देख लेते हैं क्या आता है आप सभी लोगों के लिए। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे। शुरू करने से पहले बता दूं कि ये general reading है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और रीडिंग टाइमलेस भी है ये, ठीक है। कभी भी आप देख रहे हो आप ये समझिए कि उस मंथ आपको मिल सकता है वो इवेंट, ठीक है। लेकिन जनवरी मंथ के लिए तो ये है ही। तो देखते हैं आने वाले मंथ में, जनवरी मंथ में, इस साल के पहले मंथ में आपको क्या बिग इवेंट देखने को मिलेगा आपकी लाइफ में। Four of Swords, Gemini, Libra and Aquarius, King of Swords, Two of Wands, Aries, Leo, Sagittarius, King of, यह है टू ऑफ कप्स, सॉरी यह है Two of Wands, Aries, Leo, Sag and King of Cups, Cancer, Scorpion, Pisces, Three of Cups, Page of Wands and Temperance, Knight of Pentacles, and we have the Hierophant. यहाँ से है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। देखो कुछ विक्ट्री तो आते हुए दिख रही है आपके पास आने वाले मंथ में, कुछ सेलिब्रेशन आ रहा है। अच्छा, ये ऐसा भी हो सकता है कि आप अपने किसी फ्रेंड की वेडिंग अटेंड करें, आपके बहुत क्लोज फ्रेंड होंगे वो, बेस्ट फ्रेंड की वेडिंग हो सकती है, ऐसा मैं देख रही हूँ। जिनका एयर एलिमेंट हो सकता है, अगर आपका एयर एलिमेंट है तो उनका वाटर होगा, और अगर आप, आपका वाटर है तो उनका एयर एलिमेंट होगा, ऐसा मैं देख रही हूँ। आ, किसी फ्रेंड की वेडिंग अटेंड करते हुए दिख रहे हैं जनवरी मंथ में। और साथ ही साथ आपकी हीलिंग तो मुझे दिख ही रही है, प्रोग्रेस पर दिख रहे हो आप, और काफ़ी ज़्यादा ना positive attitude भी आपके अंदर आता हुआ मुझे दिख रहा है। आप जल्दी ही कुछ डिसाइड भी कर रहे हो इसी मंथ में, जनवरी मंथ में कुछ डिसाइड कर रहे हो और एक डिसीजन लेते हुए मुझे दिख रहे हो जो आपकी हीलिंग में बहुत ज़्यादा आपका आप मतलब आपको सपोर्ट मिलेगा, एक सप्लीमेंट की तरह काम करेगा आपका ये डिसीजन आपकी स्पिरिचुअल पाथ में आपको आगे बढ़ने के लिए, ठीक है। आप काफ़ी ज़्यादा ब्रेव मुझे नज़र आ रहे हैं आने वाले मंथ में और साथ ही साथ काफ़ी कॉन्फिडेंस बढ़ गया है, इमोशनल फीलिंग्स पर भी काफ़ी कंट्रोल लगा लिया आपने, ठीक है। एक अच्छी स्ट्रेटजी बनाते हुए भी दिख रहे हैं। और अच्छा, इसके अलावा अगर वेडिंग वाला कोई सिनेरियो नहीं है तो मुझे लगता है कि आप जो अचीवमेंट चाहते हो, क्योंकि यहाँ पे हेरोफेंट का कार्ड है ना, ये कार्ड ये भी बताता है कि हो सकता है आप अगर बहुत टाइम से आ, कुछ जॉब वगैरह सर्च कर रहे थे इस वाली फील्ड में, लाइक डॉक्टर, टीचर, लेक्चरर, ठीक है, या फिर लॉयर, जज, या फिर कोई बहुत बड़ी गवर्नमेंट जॉब अगर आपको चाहिए, ठीक है, कोई ऑफिसर बनने के लिए अगर प्लान कर रहे हो तो हो सकता है उसके लिए एक अच्छी स्ट्रैटेजी बना लो, या थोड़ा बहुत आपको पॉजिटिव आउटकम मिलेगा जिसकी वजह से आपकी लाइफ में सेलिब्रेशन करने का मौका आपको मिल रहा है। कुछ ऐसे भी इवेंट्स आते हुए दिख रहे हैं आपकी लाइफ में। तो ओवरऑल मुझे लगता है विक्ट्री आने के चांसेस हैं, चाहे ये विक्ट्री बड़े लेवल पर है या छोटे लेवल पर है, विक्ट्री विक्ट्री होती है और हर कोई सेलिब्रेट करता ही है। तो कुछ ना कुछ सेलिब्रेशन मैं आपके पास आते हुए देख रही हूँ। आपकी देखो, ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट अचीवमेंट हासिल हो रही है आपको, लेकिन मेरे को लगता है सिक्सटी सिक्सटी फाइव परसेंट बात आपके हाथ में आती हुई दिख रही है जिसको आप सेलिब्रेट कर सकते हैं। इसके अलावा मुझे लगता है कि कोई फ्रेंड की या कज़न की वेडिंग हो सकती है जो आपके बहुत क्लोज है ना, उनकी वेडिंग हो सकती है। जो चीज़ें बहुत शांत है, जहाँ कोई मूवमेंट ही नहीं थी, वो चीज़ें भी अब you know थोड़ा सा मुझे एक्टिव होती हुई दिख रही हैं और आपके जो काम बहुत टाइम से नहीं बन रहे थे वो काम बनने के बहुत बहुत ज़्यादा चांसेस भी दिख रहे हैं, ठीक है। तो पॉजिटिव आउट आउटकम मिलता हुआ दिख रहा है मुझे आने वाले मंथ में। जो लोग हार नहीं मान रहे हैं, प्रैक्टिस करते ही जा रहे हैं, तो बहुत सॉलिड चांसेस हैं कि आपको अचीवमेंट मिल सकती है। विक्ट्री आ रही है आपके पास, ये चीज़ें मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। और देख लेते हैं चाक्रा विजडम और ओरेकल डेक से क्या आएगा। कुछ कार्ड्स हमारे पास आ गए हैं, विजडम, ग्रोथ एंड वर्काहोलिक। मुझे लगता है आपका हार्डवर्क पे होगा, ग्रोथ आ रहा है आपके पास, विजडम आ रहा है आने वाले मंथ में, और आप इतना हार्डवर्क कर रहे हो तो डेफिनेटली विजडम तो आएगा ही, एक्सपीरियंस बढ़ेगा और ग्रोथ भी आपके, आप, आप ये मान लीजिए ग्रोथ भी लाइफ में आ रही है। जिस तरीके से आप आगे बढ़ रहे हो, मुझे लगता है कोई मिरेकल भी रिसीव हो सकता है आपको आने वाले मंथ में, क्योंकि जॉय भी आता हुआ दिख रहा है। एक आइसोलेशन फेज से बाहर आ सकते हो, क्योंकि देखो ये तो आइसोलेशन फेज ही बता रहा है ये वाला कार्ड भी हमें कि आप ऑलरेडी एक आइसोलेशन फेज में हो। तो अब जो कॉन्फिडेंस आप गेन कर रहे हैं या जो भी विजडम knowledge आपको रिसीव हो रही है, या फिर ये मिरेकल भी हो सकता है, तो इससे ना आपके लाइफ में ग्रोथ आ रही है और आपको ना सेलिब्रेशन करने का मौका मिलेगा। ये दोनों कार्ड भी एक तरीके से एग्जैक्ट सेम है। Three of cups and joy का कार्ड है ये यहाँ पर।
तो सेलिब्रेशन भी आ रहा है आपके पास आने वाले टाइम में। आप सेलिब्रेट तो कर रहे हैं, आइसोलेशन फेज से आप बाहर आ जाएंगे, पर एक बात याद रखिएगा गाइज, काम करना नहीं रोकना है, काम तो करते ही रहना है, ठीक है। वर्काहॉलिक का कार्ड है इस, इसका मतलब, और अभी टेम्परेंस का भी कार्ड है ना यहाँ पर, ये टेम्परेंस का कार्ड है यहाँ पर। तो ये कार्ड तो बता रहा है कि अभी हीलिंग तो नहीं बंद करनी है, क्योंकि अभी आपका जो गोल है ना वो हंड्रेड परसेंट अचीव नहीं हो रहा है, सिक्सटी सिक्सटी फाइव परसेंट ही अचीव हो रहा है। तो आपको आगे भी मेहनत या कुछ ना कुछ स्ट्रेटजी बनाते रहनी पड़ेगी, ठीक है। और मिरेकल हंड्रेड परसेंट आपके लिए वर्क कर सकता है आने वाले मंथ में। तो विजडम, ग्रोथ, मिरेकल, ये सारी चीज़ें मुझे आपके पास आते हुए दिख रही है। ये जॉय आते हुए दिख रहा है, ग्रोथ होगा आपके career में, ठीक है। आपके फाइनेंस में भी कुछ इम्प्रूवमेंट्स हो सकते हैं। और सेलिब्रेशन तो आ रहा है आपके पास। आपकी पर्सनल ग्रोथ को लेकर ही आप सेलिब्रेट करेंगे या फिर आप कोई वेडिंग, एंगेजमेंट, इवेंट कुछ ऐसा भी अटेंड कर सकते हैं। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पर दिख रही है। हार्डवर्क करना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि छोटी मोटी अचीवमेंट्स हासिल हो गई तो भाई छोड़ दो काम, नहीं, ऐसे तो बिल्कुल भी नहीं करना है। हार्डवर्क तो आपको करते ही रहना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। थोड़े से कार्ड्स मैं और निकालना चाहूँगी डिटेल्स। वेट ए सेकेंड, कार्ड्स गिर गए, इनको मैं उठा लेती हूँ। तो यहाँ से देख लेते हैं, यहाँ से क्या आएगा आपके लिए, यहाँ से हमें क्या एक्स्ट्रा पता चलेगा, क्या इवेंट है, कितने कितने टाइम तक स्टे करेगा ये, ठीक है, क्या आउटकम आपको देकर जाएगा, यहाँ से हमें पता चलेगा। ओके, let's see, यहाँ से देख लेते हैं। Let's see, दो कार्ड्स आ गए हमारे पास और देखते हैं। ओके, चलिए यहाँ से देख लेते हैं। और यहाँ से है, ओके, यहाँ से भी कार्ड अभी पढ़ती हूँ मैं इसको। स्टार, वाओ, स्टार, पहला ही card star, horse, okay, we have tree, key, cup, okay, and dogs, boat, and यहाँ से है हार्ट। वाओ, मुझे ना बॉटम ऑफ द डेक से ये कार्ड बहुत अच्छा मिला है, हार्ट, और यहाँ से पहला ही कार्ड जो मैंने पढ़ा स्टार, ये दोनों कार्ड मुझे बहुत अच्छा लग, बहुत अच्छे लगे। गारंटेड सक्सेस, ओह माय गॉड। और यहाँ से भी हमारे पास सक्सेस का एक कार्ड है, ये विक्ट्री का कार्ड है, ठीक है। और हमारे पास क्या आया है, गारंटेड सक्सेस, यानी कि आपके पास जनवरी मंथ में जो भी इवेंट आ रहा है या जो गाइस आपको थोड़ी बहुत भी जो अचीवमेंट हासिल हो रही है आपके career में, वो आपको ये बिल्कुल विश्वास दिला देगी कि आगे चलकर आपके पास गारंटेड सक्सेस आएगी। और ये सक्सेस आपकी लाइफ में love, deep affection and caring भी साथ में लेकर आएगी। आपका रिश्ता भी अच्छा हो जाएगा। अभी तक लव लाइफ से कोई कार्ड नहीं आया था, बट अब कार्ड आ गया है हमारे पास, हार्ट, वाओ।
बहुत ही बहुत ही बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत कार्ड है, ब्यूटीफुल कार्ड्स है। Successful outcome to your problems. आपको देखो आपकी प्रॉब्लम का भी सोल्यूशन मिलने के चांसेस हैं। इससे बड़े इवेंट और क्या होंगे। Successful outcome to your problems, आपकी प्रॉब्लम्स का solution you will get in the upcoming month and guaranteed guaranteed success and love, deep affection and caring. ये सारी चीज़ें आप रिसीव करेंगे। ये तो बहुत ही बहुत ही सुंदर रीडिंग आ गई है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, थोड़ा सा आपके लिए guidance भी है। You should accept valid criticism, यानी कि कोई लोग ऐसे भी हैं जो आपको क्रिटिसाइज़ करेंगे, ठीक है, आपको आपको टोकेंगे, आपको मैनिपुलेट करने की कोशिश करेंगे, बट आपको उनकी बातें सुननी नहीं है, ठीक है। क्योंकि हो सकता है कि आपके घर परिवार में ही कोई ऐसे लोग हैं जो आपको क्रिटिसाइज़ करते हैं या फिर आपके आपकी प्रॉब्लम्स को बढ़ाते हैं, but you will get your way, ठीक है। आपको आपके रास्ते मिलेंगे क्योंकि आपको आप भगवान एक की दे रहे हैं, आपकी प्रॉब्लम्स के लिए एक अच्छा आउटकम आपको मिलेगा, ठीक है। और dogs greeting together with friends, देखो फ्रेंड्स के साथ तो कुछ ना कुछ पार्टी सेलिब्रेशन कर ही रहे हो, क्योंकि जो भी सक्सेस होगा डेफिनेटली आप उसको सेलिब्रेट करेंगे। तो यहाँ पर डेफिनेटली आपके लिए एक गेट टुगेदर आपके फ्रेंड्स के साथ आपका हो सकता है, चाहे आपके ज़्यादा फ्रेंड्स है थोड़े फ्रेंड्स है, बट आप कुछ ना कुछ सेलिब्रेट करेंगे उनके साथ। शॉर्ट जर्नी हो सकता है आने वाले टाइम में आप एक शॉर्ट जर्नी, लाइक देखो कुछ लोगों का ऐसा होता है ना कि हम कुछ अचीव कर लेते हैं तो हम दर्शन करने जाएंगे, देवी दर्शन, बाबा के दर्शन, जो भी आप जिनमें भी बिलीव करते हो, तो हो सकता है कुछ इस तरह की जर्नी, कोई तीर्थ यात्रा आप करें आने वाले टाइम में, ठीक है। और मे बी शॉर्ट जर्नी ऐसा भी हो सकता है कि फैमिली के साथ बाहर जा रहे हैं, बट मुझे ज़्यादा जो मेरी इंट्यूशन यहाँ गाइड कर रही है, मुझे मुझे लगता है एक शॉर्ट जर्नी आप भगवान के मंदिर जाकर ही आप uh, माथा टेक कर आएंगे, ठीक है, ऐसा मुझे लग रहा है। मनी और property through an inheritance winning and okay, कुछ इनहेरिटेड, कुछ इनहेरिटेंस कर सकते हैं आप अपने फैमिली से, ठीक है, ऐसा हो सकता है। और मे बी आप किसी को कुछ दें, ठीक है, जैसे आपके जो छोटे हैं या अगर आपके पास कुछ ऐसा है जो आप दे सकते हैं और वो आपकी फैमिली से रिलेटेड है, ठीक है, तो ऐसा भी कुछ हो सकता है। कुछ इस तरीके की बातें भी यहाँ पर दिख रही है। लेकिन ओवरऑल ये जो आने वाला मंथ है ना, जनवरी मंथ, ये आपकी लाइफ में सक्सेस लेकर आ रहा है। और अगर आपको पूरी तरीके से सक्सेस भी नहीं मिलती तो ये मंथ में कुछ ऐसा इवेंट आएगा आपकी लाइफ में या कुछ ऐसी विजडम, knowledge, ग्रोथ ऐसी आएगी जो आपको विश्वास दिला देगी, हंड्रेड परसेंट आपको बिलीव हो जाएगा कि जो आप कर रहे हो उसमें आपको हंड्रेड परसेंट सक्सेस मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है, ये चांसेस हैं। तो बहुत ही खूबसूरत रीडिंग है, बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे ये प्रेडिक्शन करके आप लोगों के लिए। बट एक कार्ड और है गाइस, इस, इस, इस पे ना मेरी नज़र चली गई है तो मैं आपको इसे भी एक्सप्लेन करूंगी। टेबल, हार्ड वर्क अहेड, ऐसा नहीं है कि थोड़ी सी सक्सेस मिलने के बाद आप बैठ जाएं, ठीक है। हार्ड वर्क अहेड, आगे भी आपके लिए हार्ड वर्क है जो आपको करना पड़ेगा। तो प्रिपेयर रहिए, अपने आप को एक्टिव रखिए ताकि आप हर टाइम अच्छे से अपने काम को कर सकें।
Got it? अब एंजल आंसर्स देख लेते हैं, एंजल क्या बताएंगे। Let's see. Listen to your intuition. Right now आपको अपनी इंट्यूशन सुननी है, इंट्यूशन फॉलो करना है, क्योंकि इंट्यूशन आपको सच बता रही है आपकी, ठीक है। पीसफुल रेजोल्यूशन आपको हंड्रेड परसेंट मिलकर ही रहेगा, ये तो गारंटी है, <laughs> ठीक है। और चूज अ न्यू डायरेक्शन। अभी के लिए अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा स्ट्रेस है, स्ट्रेसफुल सिचुएशन है, then you will choose a new direction, ठीक है। You need to choose a new direction. आपको ज़रूरत है कि आप एक नई डायरेक्शन चूज़ करें और देन अपना काम अ-, अच्छे से करें, बिकॉज अब आपके लिए, क्यों-, क्योंकि ना देखो बहुत सफरिंग्स अगर आपने भी देख ली, काफ़ी चीज़ें सफ़र कर लिया है, काफ़ी नेगेटिव सिचुएशन से भी बाहर आए हो, तो डेफिनेटली ना आपके लिए एक मिरेकल बन चुका है आपके अच्छे कर्मों की वजह से, तो वो भी आपको आगे चलकर आपकी मदद कर सकता है, ठीक है। तो मिरेकल होने के भी चांसेस हैं। और यस गाइस, स्टार, ये तो बहुत ही बहुत ही खूबसूरत कार्ड है ना, गारंटी मिल गई अब तो यहाँ पर कि आपको सक्सेस मिलेगा ही मिलेगा। और ये हार्ट मुझे बता रहा है कि आपकी लाइफ में लव वगैरह का अगर कुछ इशू है तो वो भी रिजॉल्व हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपके लिए हैं। ओह, आई होप कि ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।